नमस्कार, आप देख रहे हैं gitansh tv. प्रस्तुत हैं समाचार। सारठ से शुभम सिंह की रिपोर्ट। बिजली चोरी के आरोप में विभाग की छापेमारी, 60 लाख रुपए का लगाया जुर्माना। देवघर जिले के सारठ प्रखंड में शांति चौक स्थित बाबा केदारनाथ फूड प्रोडक्ट एवं रिद्धि सिद्धि प्रोडक्ट फर्म में बिजली चोरी की सूचना पर विभाग ने छापेमारी की। इस दौरान 60 लाख रुपए का जुर्माना भी लगाया। इधर फर्म के संचालक गौतम कुमार ने राजनीतिक साजिश के तहत बदनाम करने का आरोप लगाया। बताया गया है कि बिजली विभाग को उक्त प्रतिष्ठान में बिजली चोरी होने की सूचना मिलने पर सहायक अभियंता रोशन कुमार पुलिस बल के साथ गुरुवार को यहां पहुंचे तो अंदर से गेट नहीं खोला गया। दूसरे दिन यानी शुक्रवार को भी जूनियर इंजीनियर के साथ छापेमारी दल द्वारा जांच करने पहुंचे तो अंदर से गेट नहीं खोला गया। इसके बाद सहायक अभियंता ने एसडीओ मधुपुर को रिपोर्ट करके दंडाधिकारी की मांग की। चंद घंटे में ही एसडीओ दिनेश कुमार यादव ने दंडाधिकारी सारठ अंचल के सीआई अक्षय सिन्हा व वरीय दंडाधिकारी के रूप में एग्जीक्यूटिव इंजीनियर सरताज कुरैशी के साथ पुलिस बल की प्रतिनियुक्ति का आदेश जारी किया। पुलिस बल के साथ अधिकारियों के पहुंचने पर प्रतिष्ठान के संचालक के देवघर में होने की बात कही, जिसके बाद जांच दल के दंडाधिकारी द्वारा गेट तोड़ने की चेतावनी दी गई। इस चेतावनी का असर हुआ। प्रतिष्ठान के संचालक ने 1 घंटे का समय मांगा। 1 घंटे के बाद छापेमारी दल ने प्रतिष्ठान में पहुंचकर जांच किया तो पाया कि ट्रांसफार्मर से एक अलग केबल जोड़कर मीटर से बाईपास कर बिजली चोरी की जा रही है, जिस कारण बिजली की खपत कम हो रही है। इस संबंध में पूछने पर संचालक ने बताया कि विभाग के जेई द्वारा ही केबल लगाया गया। दल द्वारा उक्त केबल एवं मीटर को खोलकर जब्त कर लिया। सीसीटीवी को लेकर पूछने पर संचालक ने बताया कि खराब है। डीबीआर भी जांच दल के मांगने पर उपलब्ध नहीं कराया गया। जांच दल के वरीय दंडाधिकारी सह कार्यपालक अभियंता सरताज कुरैशी ने बताया कि अवैध रूप से बिजली चोरी का मामला सही पाया गया। एक्स्ट्रा केबल व मीटर जब्त कर संचालक के विरोध में कानूनी कार्रवाई की जा रही है। छापेमारी दल में मुख्य रूप से सहायक अभियंता रोशन कुमार, कनीय अभियंता डेविड हासंदा, सहायक अभियंता सत्येंद्र कुमार, प्रीतम ओझा, थाना प्रभारी शैलेश कुमार पांडे समेत अन्य पुलिस बल मौजूद रहा।
मारी हुई, उसका क्या मामला है?
कल शाम में एसडीओ साहब को सूचना मिली थी असिस्टेंट इंजीनियर को कि यहाँ बिजली ऊर्जा का दुरुपयोग किया जा रहा है।
जी। जी। जी।
तो इनके द्वारा प्रीमाइसेस में आया गया था, लेकिन उपभोक्ता ने ताला नहीं खोला था, जिसके कारण कल चेक नहीं हो पाया।
जी।
आज पुनः 11 बजे जेई एसडीओ दोनों लोग आए फोर्स के साथ, फिर भी ताला नहीं खुला।
जी। जी।
तो उसके लिए फिर अनुमंडल पदाधिकारी मधुपुर के द्वारा
जी। जी।
मजिस्ट्रेट प्रतिनियुक्त किया गया और उसकी उपस्थिति में आज हम लोग ने निरीक्षण किया।
जी। जी।
निरीक्षण में पाया गया कि एक एक्स्ट्रा केबल था जिसे मीटर को बाईपास करके बिजली यूज़ किया जा रहा था, और इसलिए मीटर जब्त किया गया और एक एक्स्ट्रा केबल जो है उसको भी जब्त किया गया।
जी। जी। तो सर क्या लगता है बिजली की चोरी या दुरुपयोग, मतलब क्लियर करिए थोड़ा।
इससे तो प्रतीत होता है कि बिजली की चोरी हो रही थी।
अच्छा, तो अभी इसका डिस्कनेक्ट हो गया।
हाँ, लाइन डिस्कनेक्ट हो गया और मीटर जो है खोल लिया गया, जब्त कर लिया गया है।
वो मीटर आप जब्त कर लिए?
हाँ, और एक्स्ट्रा जो वायर था वो भी जब्त कर लिया गया।
तो क्या विभागीय कार्रवाई भी होगी?
हाँ, विभागीय नियम अनुसार आवश्यक कार्रवाई की जाएगी।
सर प्रोपराइटर का भी
अच्छा सर, ये मिल चल रही थी?
मैंने चोरी करने में पकड़े हैं क्या, ये चीज कुछ
नहीं नहीं,
यहाँ पे आए हैं चेकिंग करने के लिए। पहले सूचना मिला था, तो कहना है कि यहाँ बिजली की अवैध ही हो रही है, तो SDO साहब के पास टीम बनने के बाद आज आए हैं आप, तो क्या मिला है आपको?
यहाँ पे एक्स्ट्रा वायर मिला है, केबल मिला है और मीटर जो है उसमें कंजम्पशन कम था, जिससे विद्युत ऊर्जा की चोरी प्रतीत हो रही है, इसीलिए सामान जब्त कर लिया गया है, मीटर और जो एक्स्ट्रा केबल था वो।
ठीक है, ठीक। ये फॉर्म का क्या नाम है?
Electricity product.
अच्छा, क्या मामला है वो आपके यहाँ?
मामला है, हमको सूचना मिला कि आपके यहाँ चेकिंग आएगा, तो गेट मेरा बंद था, हम बीमार थे, हम आए, गेट को खुलाए और सर को बुलाए कि सर आप आइए और देखिए।
हम्म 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 हम्म
सर आए और उन्होंने देखा तो हमारे यहाँ एक वायर लगा हुआ था जो कि विभाग के द्वारा लगाया गया है।
हम्म अच्छा।
जिस समय तिवारी सर, श्री प्रभातेश्वर तिवारी जेई थे, उनके द्वारा लगाया गया था और उसमें लाइन नहीं दिया गया था, जो कि ट्रांसफार्मर से एक पोल तक था और वहाँ से मिल की दूरी लगभग 200 मीटर है और उसमें कोई टायर और कहीं से उसमें चोरी की कोई संभावना नहीं है।
अच्छा अच्छा। हम्म हम्म अच्छा। अच्छा। अच्छा।
और मैं सारठ का सब डिवीज़न का एक बोनाफाइड कस्टमर हूँ, ये उपभोक्ता हूँ और मैं समय समय पर बिजली का भुगतान भी
हम्म नहीं, ठीक है, ठीक है। विभाग का कहना है कि आप बिजली का दुरुपयोग कर रहे थे, वो सही है या गलत?
नहीं, ऐसा कुछ नहीं है। ये मामला हमको कुछ दूसरे ढंग का लग रहा है। इसमें ना विभाग का कोई नहीं है, इसमें कुछ गड़बड़ झाला का प्रतीत या साजिश या।
कोई साजिश है?
उड़ान एकेडमी, चिनिया मोड़, साई डायग्नोस्टिक के बगल में गढ़वा। यहाँ 6, 7, 8, 9, 10 and competition class, Agniveer, army, air force, navy, railway, Jharkhand police, Jharkhand teacher भर्ती आदि की तैयारी कराई जाती है। यहाँ संपूर्ण परीक्षाओं की तैयारी अनुभवी शिक्षकों द्वारा कराई जाती है। यहाँ नवोदय, नेतरहाट, KVS, BHU आदि की भी तैयारी कराई जा रही है। विशेष जानकारी के लिए दिए गए नंबरों पर संपर्क करें।